Richa Chadha ने अपना tweet delete क्यों कर दिया? Richa Chaddha जिन्होंने राष्ट्रीय महिला आयोग से सवाल पूछे थे, वो tweet delete करने की उनको ज़रूरत क्या पड़ी? क्यों उन्होंने लिख कर बताया कि वो tweet उन्होंने डिलीट कर दिया है? मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। दरअसल अनुराग कश्यप पर यौन उत्पीड़न का, यौन शोषण का आरोप पायल घोष ने लगाया और उस दौरान, उस कहानी के दौरान उन्होंने Richa Chaddha और कुछ अभिनेत्रियों के नाम लिए जो बहुत अच्छे सेंस में नहीं लिए थे और उस पर Richa Chaddha ने डिफेमेशन का केस फाइल किया। उन्होंने कहा कि बदनाम करने की कोशिश की गई है, उन्होंने केस किया और साथ ही साथ उन्होंने राष्ट्रीय महिला आयोग जो पायल घोष को सपोर्ट कर रहा था उनसे उन्होंने सवाल पूछा। सवाल पूछते हुए तो उसके बाद, सवाल के बाद फिर मानहानि का मुकदमा भी उन्होंने किया पायल पर और tweet करके राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा रेखा शर्मा से पूछा कि उनकी शिकायत पर कार्रवाई कब तक की जाएगी। पर अब Richa Chaddha ने ये tweet delete कर दिया है। दरअसल Richa Chaddha ने अपनी शिकायत के संदर्भ में एनसीडब्ल्यू को एक मेल मिल, एक राष्ट्रीय महिला आयोग से उनको मेल मिल गया है और उन्होंने इस बात की जानकारी देते हुए लिखा है, पिछला tweet delete कर दिया है क्योंकि एनसीडब्ल्यू से मुझे जवाब मिल गया है। रेखा शर्मा को धन्यवाद देते हुए कहा कि आपके जवाब के लिए शुक्रिया रेखा मैम, मैंने पिछला tweet delete कर दिया है जिसे मैंने आपसे जानकारी मांगी थी। ये एक नई आईडी से आया था तो गलती से स्पैम में चला गया। एनसीडब्ल्यू को भी शुक्रिया। इससे पहले Richa Chaddha ने जो tweet किया था उसमें लिखा था, उन्होंने पायल घोष से पहले एनसीडब्ल्यू में शिकायत की थी, लेकिन जब शिकायत पर कोई सुनवाई नहीं हुई तो उन्होंने कहा कि अनुराग कश्यप ने कथित तौर पर बताया था कि Richa Chaddha माही गौल, माही गिल और हुमा कुरैशी उन्हें फेवर करती थी, सेक्सुअल फेवर करती थी, जो बहुत ही बैड सेंस में, it was in very bad taste. और पायल घोष के वकील ने कहा था कि अपना बयान वापस लेने के लिए तैयार हैं। हालांकि पायल ने बाद में tweet करके कहा था कि Richa Chaddha से माफ़ी नहीं मांगेंगी, तो विवाद गहराता जा रहा था। बहरहाल राष्ट्रीय महिला आयोग ने Richa Chaddha को शायद यह आश्वासन दिया है कि उनकी, हालांकि क्या मेल में बातचीत हुई है वो अब तक सामने नहीं आया, लेकिन यह आश्वासन मिला होगा कि उनकी शिकायत पर कार्रवाई की जाएगी। अब देखना यह है कि पायल घोष पर राष्ट्रीय महिला आयोग किस तरह का एक्शन लेता है, क्योंकि उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया था। बने रहे हमारे साथ लगातार।